फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPL यानी कि Utility Power Tech Limited के असिस्टेंट लोको ड्राइवर ट्रेनिंग के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि fitter, electrician, diesel mechanic trade के लिए है। तो आइए फ्रेंड्स अब स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस धातु को फॉर्ज नहीं किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि कास्ट आयरन। यानी जो कास्ट आयरन है इस धातु की हम क्या कर सक नहीं कर सकते हैं, तो फॉर्ज नहीं कर सकते हैं। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे जो कास्ट आयरन है, कास्ट आयरन में कार्बन संयुक्त और स्वतंत्र रूप में पाई जाती है, जिसे क्या बोलते हैं, तो ग्रेफाइट कहते हैं। नेक्स्ट, यह मेलिएबल और डक्टाइल नहीं होता है, यानी कि जो कास्ट आयरन होता है वो मेलिएबल और डक्टाइल नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्न में से किस धातु का प्रयोग करके टूल बनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि हाई कार्बन स्टील। यानी कि हाई कार्बन स्टील का प्रयोग कर कर हम क्या बना सकते हैं, तो टूल बना सकते हैं। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि इस इस्पात में जो कार्बन की मात्रा होती है, यानी कि जो हाई कार्बन स्टील होता है उसमें जो कार्बन की मात्रा होती है वो होती है, कितनी होती है, तो 0.75% से 1.5% तक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, गैल्वेनाइज करने के लिए किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि जिंक धातु का प्रयोग किया जाता है। किस क्या करने के लिए, तो गैल्वेनाइज गैल्वेनाइज करने के लिए। अब आइए इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि जिंक के बारे में। जो जिंक होता है इसका जो संकेत होता है वो क्या होता है, तो कैपिटल जेड और स्मॉल एन, यानी कि जेड एन होता है। इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, तो थर्टी होता है। नेक्स्ट, जस्ता, यानी कि जो जिंक है उसको जस्ता बोलते हैं, तो जस्ता एक रासायनिक तत्व है जो संक्रमण धातु समूह का एक सदस्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, निम्न में से किस धातु का प्रयोग कर उच्च गुणवत्ता के बिजली के तार बनाए जाते हैं? यानी कौन से धातु का प्रयोग कर कर हम क्या करते हैं, तो उच्च गुणवत्ता के बिजली के तार बनाते हैं।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि कॉपर का प्रयोग कर कर हम क्या करते हैं, तो उच्च गुणवत्ता के बिजली के तार बनाते हैं। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि जो कॉपर है उसका जो संकेत होता है वो क्या होता है, सी यू यानी कैपिटल सी और स्मॉल you होता है। और इसका जो एटॉमिक नंबर होता है वो उनतीस होता है, यानी ट्वेंटी नाइन होता है। नेक्स्ट कॉपर यानी कि तांबा, यानी कॉपर को तांबा बोलते हैं, तो कॉपर यानी कि तांबा को पाइराइट अयस्क से निकाला जाता है। नेक्स्ट यानी जो कॉपर होता है उसका जो गलनांक होता है वो होता है एक हज़ार एक सौ होता है, या फिर यानी कि लगभग एक हज़ार एक सौ या फिर एक हज़ार पचासी डिग्री सेंटीग्रेड होता है। किसका? तो कॉपर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से किस धातु का प्रयोग करके रिले आदि में बिजली कंडक्टर बनाने में प्रयोग किया जाता है? यानी कि उस धातु को बत, नाम बताना है आपको जिसका प्रयोग कर कर हम रिले आदि में बिजली का जो कंडक्टर होता है उसे बनाने में उसका प्रयोग करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि सिल्वर का प्रयोग करते हैं। यानी कि सिल्वर का प्रयोग कर कर हम क्या करते हैं, तो रिले आदि में बिजली के कंडक्टर बनाने में इसका प्रयोग करते हैं। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि जो सिल्वर होता है इसका जो संकेत होता है वो ए जी होता है, यानी कैपिटल ए और स्मॉल जी होता है। और इसका जो एटॉमिक नंबर होता है वो फोर्टी सेवन होता है। और सिल्वर यानी कि जो चांदी, यानी कि सिल्वर को चांदी बोलते हैं, तो सिल्वर यानी कि चांदी एक चमकीला व बहुमूल्य धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से कौन लौह अयस्क को साफ करने की विधि है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि उपयुक्त सभी। अब कौन कौन सा देख लेते हैं, तो भारात्मक पृथक्करण ये भी क्या है, एक विधि है लौह अयस्क को साफ करने की। नेक्स्ट क्या है, चुंबकीय पृथक्करण है। नेक्स्ट क्या है, तो दबाव पृथक्करण है, यानी ये तीनों विधि है लौह अयस्क को साफ करने की विधि। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से स्टेनलेस स्टील के मुख्य एलोइंग तत्व है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि क्रोमियम तथा निकल, ये दोनों। यानी कि जो स्टेनलेस स्टील है इसका जो मुख्य एलोइंग जो तत्व है वो कौन कौन सा है, तो क्रोमियम और निकल दोनों है। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे जो क्रोमियम है इसका जो संकेत है वो सी आर है, यानी कैपिटल सी और स्मॉल एन आर। नेक्स्ट जो इसका एटॉमिक नंबर है वो क्या है, तो ट्वेंटी फोर है। नेक्स्ट जो निकल है इसका जो संकेत है वो क्या है, तो कैपिटल एन और स्मॉल आई है। और इसका जो एटॉमिक नंबर है वो कितना होता है, तो वो होता है ट्वेंटी एट होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, निम्न में से किस धातुओं का एलॉय मंजू धातु होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि कॉपर तथा जिंक, ये दोनों जो धातु हैं इनका जो एलॉय है वो क्या है, मंजू धातु होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्न में किन धातुओं के मिश्रण से मोनल धातु बनता है? यानी कि आपको ये बताना है कौन से धातु के मिश्रण से, दो धातु को मिलाने से, मतलब कौन कौन से धातु को मिलाने से जो मोनल धातु का निर्माण होता है यानी कि बनता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि निकेल तथा कॉपर के मिलने से मोनल धातु बनता है। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे जो गन मेटल होता है इसमें क्या क्या होता है, यानी किन किन चीज़ से मिलकर गन मेटल बनता है। तो कॉपर, जिंक और टीन, इन तीनों के मिलने से गन मेटल बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, साधारणतः आयरन ओर में कितना प्रतिशत लौह कण पाए जाते हैं? यानी कि आपको ये बताना है ये जो आयरन ओर है, ओर है इसमें साधारणतः कितना प्रतिशत लौह अयस्क जो कण होते हैं, लौह कण जो होते हैं वो कितना प्रतिशत पाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि चालीस प्रतिशत से पैंसठ प्रतिशत तक लौह कण पाए जाते हैं। किसमें? तो आयरन ओर में। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि आयरन ओर के बारे में देख लेते हैं। तो जैसे कि आयरन ओर वे चट्टान और खनिज हैं जिनमें धात्विक लौह और आर्थिक निष्कर्षण किया जाता है, उसे आयरन ओर कहते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, white metal alloy है, यानी कि आपको ये बताना है जो वाइट मेटल है वो एलॉय किसका किसका एलॉय है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि कॉपर, लेड, टीन तथा एंटीमनी का एलॉय है। कौन? तो वाइट मेटल। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न में से हाई स्पीड स्टील का मुख्य मिश्रण तत्व होता है, यानी कि जो हाई स्पीड स्टील होता है उसका मुख्य तत्व बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि टंगस्टन। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि जो हाई स्पीड स्टील होता है वो तीन प्रकार का होता है। कौन कौन सा होता है? तो लो हाई स्पीड स्टील होता है, second medium high speed steel होता है, third super high speed steel होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्न में से किस कारण से कास्ट आयरन का उपयोग मशीन के बेड बनाने के लिए किया जाता है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि अधिक कंप्रेसिव लोड सहन कर लेता है। इसीलिए हम कास्ट आयरन का उपयोग किस लिए करते हैं? तो मशीनों के बेड बनाने के लिए करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न में से टीन के संबंध में सही कथन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि टीन सोल्डर की एलॉय धातु है। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं। जैसे कि जो टीन होता है उसका जो संकेत होता है वो एस एन होता है, यानी कैपिटल एस और स्मॉल एन होता है, और इसका जो एटॉमिक नंबर होता है वो फिफ्टी होता है। अगला क्वेश्चन है question number fifteen, high speed steel यानी कि एच एस एस से बने टूल में कार्बन की मात्रा होती है। यानी कि आपको ये बताना है कि जो हाई स्पीड स्टील होता है इसमें कार्बन की मात्रा बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव प्रतिशत से एक प्रतिशत तक होता है कार्बन की मात्रा। अगला क्वेश्चन है question number sixteen, high speed steel में निम्न में से किस किस अनुपात में मुख्य एलॉय तत्व होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि जो टंगस्टन होता है वो हाई स्पीड स्टील में अठारह प्रतिशत पाया जाता है, जो क्रोमियम होता है वो चार प्रतिशत पाया जाता है, वेनेडियम जो होता है वो एक प्रतिशत पाया जाता है। किसमें? तो हाई स्पीड स्टील में। ये क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्न में किस यौगिक में सबसे कम कार्बन की मात्रा होती है? यानी कि आपको ये बताना है, उस यौगिक का आपको नाम बताना है इन ऑप्शन से कि जिसमें सबसे कम कार्बन की मात्रा होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि रॉट आयरन, यानी कि जो रॉट आयरन है इसमें सबसे कम कार्बन की मात्रा होती है। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि रॉट आयरन को पिटुआ लोहा भी कहते हैं। नेक्स्ट, यह लोहे की सबसे शुद्ध किस्म है, यानी कि सबसे शुद्धतम रूप होता है लोहा का। नेक्स्ट, इसमें लगभग 99.8 प्रतिशत लोहा पाया जाता है, किसमें? तो रॉट आयरन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, क्यूपोला फार्नेस भट्टी का तापमान कितना होता है? यानी कि आपको ये बताना है जो कि जो क्यूपोला फार्नेस जो भट्टी है इसका तापमान आपको बताना है, यानी ताप बताना है कितना इसका होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 1260 सेंटीग्रेड से 1340 सेंटीग्रेड तक होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, निम्न में से किस रेंज में पिग आयरन में कार्बन की मात्रा होती है? यानी कि आपको ये बताना है जो पिग आयरन है इसमें कार्बन की मात्रा किस रेंज में यानी कितना होता है कार्बन की मात्रा पिग आयरन में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि 3 से 5% होती है। किसमें? तो पिग आयरन में कार्बन की मात्रा। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं, जैसे कि इसका प्रयोग कई प्रकार के आयरन और स्टील बनाने के लिए किया जाता है, जैसे कि cast iron, wrought iron, steel आदि में इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, निम्न में से एल्युमिनियम का मुख्य रासायनिक गुण है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सॉफ्ट, यानी जो एल्युमिनियम है इसका मुख्य रासायनिक जो गुण है वो क्या है? सॉफ्ट है, यानी कि जो एल्युमिनियम होता है वो सॉफ्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, धातु के किस गुण के कारण धातु को बार बार मोड़ने पर वह नहीं टूटती है? यानी कि आपको उस गुण के बारे में बताना है कि किस, कौन सा वैसा गुण है जिसको, जिसमें धातु का बार बार मोड़ते हैं और वो टूटता नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि टफनेस के कारण वो क्या होता है, उसको मोड़ने पर वो टूटता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, खुरचन यानी कि स्क्रैप को रोकने वाला गुण कहलाता है। यानी कि जो खुरचन यानी स्क्रैप उसको रोकने वाला जो गुण है वो कौन सा गुण है, उसके बारे में आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि हार्डनेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, निम्न में ड्यूरेलुमिन और हिंडोलियम एलॉयज में 95% क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि एल्युमिनियम होता है। कितना प्रतिशत? तो 95%। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, स्टील में कार्बन की मात्रा बढ़ाने से क्या परिणाम होता है? यानी कि अगर हम स्टील में कार्बन की मात्रा को बढ़ा दें तो क्या होगा, यानी कि उसका परिणाम क्या होगा वो बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि हार्डनेस में वृद्धि हो जाएगी, यानी वो कठोर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में किसका प्रयोग किया जाता है पिग आयरन के उत्पादन में?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि ब्लास्ट फर्नेस का प्रयोग किया जाता है पिग आयरन के उत्पादन में। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल पाए। और अगर आप इस वीडियो का pdf चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching.